चलिए जी, आज CAF 03 के लेक्चर नंबर 38 का आगाज करते हैं। आज के लेक्चर में हम चैप-, नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कि हमारे कंपनी लॉ पोर्शन का लास्ट चैप्टर है, चैप्टर 16 अकाउंट्स एंड इन्वेस्टमेंट्स। इसमें आज दो लर्निंग ऑब्जेक्टिव हमने स्टडी करने हैं, एक बुक्स ऑफ अकाउंट्स और दूसरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। तो चलते हैं पहले अपने लर्निंग ऑब्जेक्टिव 1 की तरफ, बुक्स ऑफ अकाउंट्स की तरफ। लर्निंग ऑब्जेक्टिव है हमारा बुक्स ऑफ अकाउंट्स, लेकिन बुक्स ऑफ अकाउंट को समझने से पहले कुछ और रिलेटेड टर्म्स हैं जिनका समझना जरूरी है। वो रिलेटेड टर्म्स हैं, एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स और दूसरी है बुक्स एंड पेपर्स। एक चीज जहन में रखिएगा, बुक्स एंड पेपर्स और बुक्स ऑफ अकाउंट्स में फर्क है। असल में हमने डिटेल में स्टडी करना बुक्स ऑफ अकाउंट्स ही है, लेकिन ये टर्म आपके लिए क्योंकि लॉ में सम, अ, कुछ प्लेसेस पे टर्म यूज हुई है, समझना जरूरी है। Books and paper, books and paper में दो चीजें शामिल है, याद रखिएगा। बुक्स ऑफ अकाउंट्स भी, बुक्स या बुक्स ऑफ अकाउंट्स एक ही बात है, और पेपर्स भी, पेपर्स भी। बुक्स ऑफ अकाउंट्स से क्या मुराद है, अ, इसको हम एग्जाम्पल के जरिए से समझते हैं। आपने अकाउंटिंग पढ़ी है तो आपको पता होगा कि अकाउंटिंग में कंसेप्ट होता है अकाउंटिंग साइकिल, जिसमें क्या करते हैं, पहले जर्नल मेंटेन किया जाता है, जर्नल से लेजर बनाया जाता है, लेजर से ट्रायल बैलेंस बनाया जाता है, फिर उसके बाद ट्रायल बैलेंस से फाइनल अकाउंट्स यानी income statement, balance sheet, cash flow statement वगैरह बनाए जाते हैं। तो जो हमारा फेज होता है ज-, जर्नल से लेके ट्रायल बैलेंस तक, जर्नल, लेजर, ट्रायल बैलेंस, ये कहलाती है बुक्स ऑफ अकाउंट्स। जर्नल से लेके ट्रायल बैलेंस, ट्रायल बैलेंस और उससे पीछे जितना भी रिकॉर्ड मेंटेन कर हो रहा होता है अकाउंटिंग में, उसे कहते हैं बुक्स ऑफ अकाउंट्स। और इसके बाद जो फाइनल अकाउंट्स बनते हैं यानी इनकम स्टेटमेंट, बैलेंस शीट वगैरह, इसे कहते हैं हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। तो पहले तो फर्क जहन में रखिए, बुक्स ऑफ अकाउंट्स और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में फर्क है। दोनों अकाउंटिंग के कंटेक्स्ट में दोनों अकाउंटिंग साइकिल का हिस्सा होते हैं। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आखिरी पार्ट है जिसे फाइनल अकाउंट्स भी कहते हैं, और बुक्स ऑफ अकाउंट्स हैं ट्रायल बैलेंस और उससे पहले जैसे जनरल लेजर वगैरह और ट्रायल बैलेंस, ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स कहलाते हैं। अब जो टर्म है बुक्स एंड पेपर्स, इसमें बुक्स से मुराद तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स है, यानी term books and paper includes books of accounts. Books of accounts में हमारे मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज के रिकॉर्ड्स भी आ जाते हैं, यानी जो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के रिकॉर्ड होते हैं, मटेरियल, लेबर, ओवरहेड, वो भी। बुक्स ऑफ अकाउंट्स से मुराद हमारे बुक से मुराद बुक्स ऑफ अकाउंट्स और पेपर से मुराद क्या है? पेपर से मुराद है जो कंपनी का ओवर रिकॉर्ड उसने मेंटेन करना होता है, जैसे मिनट्स ऑफ द मीटिंग्स, ये हमारे पेपर, पेपर में आएंगे।
ठीक है, मिनट्स ऑफ द मीटिंग, इसके अलावा register, register of member, register of directors वगैरह, वाउचर्स वगैरह, ये सारे पेपर में आएंगे, चाहे पेपर में हार्ड फॉर्म में मेंटेन कर रहे हो, फिजिकल फॉर्म में या इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में। तो टर्म बुक्स एंड पेपर में दो चीजें आती है, बुक्स भी और पेपर भी। पेपर से क्या मुराद है, वो रिकॉर्ड जो कंपनी मेंटेन कर रही है अकाउंटिंग साइकिल के अलावा, जैसे मिनट्स, रजिस्टर वगैरह और इसके अलावा जो दूसरे वाउचर्स वगैरह हैं वो। तो बुक्स एंड पेपर बेसिकली ये जो टर्म है ये बुक्स प्लस पेपर दोनों को कवर कर रही है। लेकिन जब हम बोलते हैं बुक्स ऑफ अकाउंट्स तो इससे मुराद होता है सिर्फ हमारा अकाउंटिंग साइकिल का फाइनेंशियल स्टेटमेंट से पहले वाला हिस्सा, यानी जर्नल, लेजर, ट्रायल वगैरह। और जब हम कहते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट तो इससे मुराद होता है अकाउंटिंग साइकिल का आखिरी वाला हिस्सा, यानी जिसमें इनकम स्टेटमेंट, बैलेंस शीट वगैरह बनती है। तो हम आज के लेक्चर में बुक्स ऑफ अकाउंट्स के बारे में भी स्टडी करेंगे और फाइनेंशियल स्टेटमेंट के बारे में भी स्टडी करेंगे। बुक्स एंड पेपर सिर्फ टर्म की हद तक हमने एक्सप्लेन करना था। तो बेसिक डिफरेंस ध्यान में रखिएगा, बुक्स ऑफ अकाउंट्स का मतलब क्या है कि जो आपकी ट्रांजैक्शन होती है, जैसे अकाउंटिंग में आप पढ़ते हैं goods sold to mister A for rupees twenty, ये एक नरेशन या डिस्क्रिप्शन या ट्रांजैक्शन होती है। इसको पहले किसी सफे पे लिखा जाता है, फिर इसके जर्नल एंट्री पास की जाती है, फिर जर्नल एंट्री से लेजर में पोस्ट किया जाता है, लेजर से इसे ट्रांसफर किया जाता है ट्रायल बैलेंस में। ये सारा पोर्शन हमारा कहलाता है बुक्स ऑफ अकाउंट्स। तो क्या बुक्स ऑफ अकाउंट्स किसने मेंटेन करने हैं? Books of accounts every company, her company ने मेंटेन करने हैं। और अगर कंपनी वाइंड अप हो रही है, वैसे वाइंडिंग अप ऑफिशियली हमारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन यहाँ पे सिर्फ हल्का सा कंसेप्ट हमें बता रहा है कि अगर कंपनी वाइंड अप हो रही है तो लिक्विडेटर जो है, यानी जो कोर्ट की तरफ से लिक्विडेटर साइन हुआ है, वो भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करेगा। कंपनी भी मेंटेन करेगी, हर कंपनी, चाहे पब्लिक है, प्राइवेट है, लिस्टेड है, अनलिस्टेड है, हर कंपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स को मेंटेन करेगी। जाहिर है जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनी है, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बाद में शेयर होल्डर को भिजवानी है ताकि पता चले कि सारे साल में क्या होता रहा है, वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बुक्स की बेस पे बननी चाहिए। बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनेगी तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनेगी ना, बुक्स ऑफ अकाउंट्स के बगैर फाइनेंशियल स्टेटमेंट इंपॉसिबल है प्रिपेयर होना। तो जिस तरह हर कंपनी के लिए लाजमी है कि उसने अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करके एजीएम में प्रेजेंट करनी है, नोटिस ऑफ एजीएम के साथ सेंड करनी है शेयर होल्डर्स को, उसी तरह हर कंपनी के लिए यह भी लाजिम है कि वो बुक्स ऑफ अकाउंट्स भी मेंटेन करे और लिक्विडेटर भी, अगर लिक्विडेटर अपॉइंट हुआ तो। तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स हर कंपनी के लिए। बुक्स ऑफ अकाउंट में क्या क्या चीजें शामिल होंगी? अच्छा, एग्जाम में याद रखिए, टिपिकल मिस्टेक स्टूडेंट करते हैं और बड़ा दुख होता है, छोटी सी गलती है, वर्ड बुक्स ऑफ अकाउंट्स और फाइनेंशियल स्टेटमेंट को मिक्स कर देते हैं। वो पूछता है बुक्स ऑफ अकाउंट्स में क्या चीजें शामिल होती हैं, वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या चीजें शामिल होती हैं वो लिख देते हैं।
तो इनमें फर्क रखना चाहिए आपको। यहाँ पे कंसेप्ट क्या है, बुक्स ऑफ अकाउंट्स में क्या इंक्लूडेड है। हम बुक्स ऑफ अकाउंट्स पढ़ रहे हैं यहाँ पे, ये सारा जो बोर्ड है ये आपको जो कंसेप्ट बता रहा है वो बुक्स ऑफ अकाउंट्स के हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के इस बोर्ड में प्रेजेंट नहीं किए गए कंसेप्ट। तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स में क्या-क्या चीजें शामिल होंगी, किस किस चीज का रिकॉर्ड रखना है, किस किस चीज का रिकॉर्ड रखना है। बुक्स ऑफ अकाउंट्स में जितने भी सम पैसे रिसीव हुए या पे हुए आपने उनका रिकॉर्ड रखना है। बुक्स ऑफ अकाउंट्स में जहां से भी कैश आया, जहां भी कैश गया, रिकॉर्ड रखना है, अलोंग विद मैटर्स, मैटर्स के साथ। आसान अल्फाज में कह रहा है कैश बुक मेंटेन करो। समझाने के लिए लफ्ज वर्ड कैश बुक बोला है मैंने, या कैश अकाउंट का लफ्ज बोला है, एग्जाम में आपने यही लिखना है लॉ के पेपर में कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स में कौन कौन सी चीजें शामिल होती हैं, सम रिसीव्ड एंड पेड। आप जब वो कैश अकाउंट बनाते हैं अकाउंटिंग में, आपको याद होगा इधर डेबिट साइड होती है शायद, अब तो अरसा हो गया मुझे अकाउंट बनाए हुए, इधर डेबिट साइड होती है, रिसीट साइड, और ये पेमेंट साइड होती है। इसमें मुझे बताइए क्या हम सिर्फ अमाउंट का कॉलम फिल करते हैं कि पंद्रह हजार गया, तो यहाँ पे ये भी लिखते हैं कि किसको दिया, किस लिए दिया, सैलरी पे की, रेंट पे किया, किसको दिया, ये भी लिखते, दोनों चीजें लिखते हैं, डिस्क्रिप्शन भी अमाउंट भी। इसलिए यहाँ पे भी कह रहा है कि आपने जो अमाउंट किसी से रिसीव की या पे की उसका रिकॉर्ड भी रखना है, यानी कैश बुक में, दूसरे लफ्जों में कह रहा है कैश बुक मेंटेन करनी है, और कह रहा है कैश बुक में अमाउंट के साथ साथ मैटर उसकी डिस्क्रिप्शन भी लिखनी है। तो इसका मतलब जितना भी कैश रिसीव हुआ, पे हुआ, उसका रिकॉर्ड रखेंगे। फिर जितनी भी चीजें सेल की, परचेज की, उसका रिकॉर्ड रखेंगे। इसका मतलब है वो कह रहा है सेल और परचेज का भी रिकॉर्ड रखना है, क्योंकि सेल और परचेज क्रेडिट भी तो हो सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे जब वो सेल परचेज इधर कैश में भी तो आ जाएगी, फिर क्रेडिट भी तो होती है, ठीक है। और सेल और परचेज इनकम स्टेटमेंट में है तो उसका अलग रिकॉर्ड रखना। एसेट्स, हर एसेट्स और लाइबिलिटी का अलग रिकॉर्ड रखना है, हर एसेट्स और लाइबिलिटी का भी अलग रिकॉर्ड रखना है। यहां पे असल में कह रहा है कि बैलेंस शीट बनाने के लिए जिन चीजों की जरूरत है उनका रिकॉर्ड रखना है। यहां पे कह रहा है इनकम स्टेटमेंट बनाने के लिए या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जिसे आप कहते हैं वो बनाने के लिए जिन चीज, जो चीजें जरूरी है उनका रिकॉर्ड रखना है। सेल्स एंड परचेजेस, इसके अलावा कुछ दूसरे एक्सपेंसेस भी आप सैलरीज वगैरह पे करते हैं या अदर इनकम भी रिसीव करते हैं, उसका रिकॉर्ड सारा कवर हो रहा है। देखिए ये असल में मैं इस कंसेप्ट को आपके अकाउंटिंग के कंसेप्ट से मिला के समझाना चाह रहा हूं, उससे फिर बेहतर तरीके से समझ आएगा, वरना ये बुक में ये सारी चीजें इनकम स्टेटमेंट बैलेंस शीट वगैरह उसने इस तरीके से नहीं समझाया।
फिर कॉस्ट काउंटिंग रिकॉर्ड, आपको याद होगा अकाउंटिंग में इंट्रो में कुछ केसेस में हम cost of good sold statement बनाते हैं या कॉस्ट ऑफ सेल्स बनाते हैं। जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज होती हैं, जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी होती है उनके जो कॉस्ट ऑफ सेल्स है वो हम कैसे रिकॉर्ड करते हैं, cost of goods sold statement बना के। आपने शायद बना, बनानी सीखी हो। यानी जो कंपनीज मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में इन्वॉल्व हैं, प्रोडक्शन में इन्वॉल्व हैं, वो उनके जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन होती है, कॉस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग होती है, उसमें तीन चीजें शामिल होती हैं, मटेरियल, लेबर और ओवरहेड। ये टर्म सुनी है आपने कभी, मटेरियल, लेबर और ओवरहेड्स। तो हमने कॉस्ट काउंटिंग रिकॉर्ड भी मेंटेन करने हैं, बुक्स ऑफ अकाउंट्स में कॉस्ट काउंटिंग रिकॉर्ड भी शामिल है। तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स का मतलब क्या, आपने किस किस चीज का रिकॉर्ड बन-, बनाना है, जर्नल, लेजर, ट्रायल, हर all sum received and paid का, यानी दूसरे लफ्जों में कैश बुक, सारे सेल एंड परचेज का, एसेट्स एंड लायबिलिटी का। और अगर एक कंपनी मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस है, मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस में इन्वॉल्व है, तो उसके कॉस्ट काउंटिंग रिकॉर्ड्स को भी मेंटेन करना है। ये तो हमारा हो गया बुक्स ऑफ अकाउंट्स में क्या इंक्लूडेड है, और ये कंसेप्ट डिफरेंट है उस कंसेप्ट से कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या इंक्लूडेड है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जो इंक्लूडेड होता है वो आपको पता है, आपने टर्म सुनी है कभी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, इसमें क्या क्या चीजें शामिल होती है भला? इसमें इनकम स्टेटमेंट होती है जिसे आप प्रॉफिट लॉस अकाउंट भी कहते हैं, बैलेंस शीट भी होती है। एडवांस लेवल पे जाके पढ़ेंगे आप, इसमें कैश फ्लो स्टेटमेंट एक और ये भी होती है, इसमें statement of change in equity भी होती है, और इसमें नोट्स टू द अकाउंट्स भी होते हैं, और इसमें पिछले साल कंपैरिजन के लिए पिछले साल की फिगर्स भी दी जाती हैं। ये सारी चीजें होती है। लेकिन अभी तक आपने जिन स्टूडेंट्स ने तो सिर्फ इंट्रो पढ़ी हुई है, इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग या पढ़ रहे हैं, उन्होंने सिर्फ दो चीजों का नाम सुना होगा, इनकम स्टेटमेंट, बैलेंस शीट। लेकिन अकाउंटिंग आगे जाके खुलेगी, उसमें फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में मजीद चीजें भी ऐड होंगी। अभी तक आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट की कौन सी दो चीजें पढ़ ली हैं जो तकरीबन हर स्टूडेंट ने पढ़ी होंगी? इनकम स्टेटमेंट जिसे प्रॉफिट लॉस अकाउंट भी कहते हैं, और बैलेंस शीट जिसे स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन भी कहते हैं। इनकम स्टेटमेंट का एक और नाम है स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है शायद, स्टेटमेंट ऑफ कंप्रीहेंसिव इनकम। ठीक है, इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट के डिफरेंट नेम्स हैं। आपने कौन सा नाम पढ़ा हुआ इनकम स्टेटमेंट का? प्रॉफिट लॉस अकाउंट। हाँ बिल्कुल, वो एक ही बात है। तो प्रॉफिट लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट ये दो अभी आपने पढ़े हैं, और मजीद चार अभी आगे चल के पढ़ेंगे। वो मजीद चार कौन सी चीजें हैं? Cash flow statement, statement of change in equity, notes to the accounts और कंपैरेटिव फिगर्स।
तो बहरहाल वो तो फाइनेंस, तो मैं बताना ये चाह रहा था ये व्हाट इज इंक्लूडेड में हम क्या सीख रहे हैं कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स में क्या इंक्लूडेड है। ये वो कंसेप्ट नहीं है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या इंक्लूडेड है। आगे चलते हैं, place of keeping books of accounts कहां पे हमें रखनी चाहिए कंपनी को? हर कंपनी ने मेंटेन करनी है ना, कहां पे? रजिस्टर्ड ऑफिस पे। क्या रजिस्टर्ड ऑफिस के अलावा किसी और प्लेस पे बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन की जा सकती हैं? कहते हैं बिल्कुल की जा सकती हैं, दो शर्तें हैं। पहली शर्त ये, फर्ज कीजिए रजिस्टर्ड ऑफिस लाहौर में है और हम चाहते हैं फैसलाबाद में बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करना, कर सकते हैं क्या? कहते हैं बिल्कुल कर सकते हैं। दो शर्तें हैं। पहली शर्त, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की रेजोल्यूशन के जरिए से डिसाइड हुआ हो कि books of accounts registered office के बजाय किसी दूसरी जगह मेंटेन होगी, और दूसरा रजिस्ट्रार को सात दिन के अंदर आपने नोटिफाई कर दिया हो, क्योंकि रजिस्ट्रार के पास पावर होती है, उसे कोई गड़बड़ नजर आए ना मनी लॉन्ड्रिंग, वो इंस्पेक्शन कर सकता है आपकी बुक्स ऑफ अकाउंट्स की, तो उसे पता होना चाहिए मैंने कहां छापा मारना है। जैसे नैब वाले एफ आई ए वाले छापा मारेंगे, ठीक है, तो उन्हें पता होना चाहिए ना बुक्स ऑफ अकाउंट्स कहां पे, वो रजिस्ट्रार से पूछेंगे भाई इस कंपनी की बुक्स ऑफ अकाउंट्स कहां पे मेंटेन्ड है, रजिस्ट्रार अपने रिकॉर्ड में देख के बताएगा लाहौर में, और पता चले वो तो शिफ्ट कर ली थी फैसलाबाद में। ऐसे होना चाहिए क्या? नहीं होना चाहिए। इसलिए कंपनी अगर रजिस्टर्ड ऑफिस की बजाय रजिस्टर्ड ऑफिस में नॉर्मली होनी चाहिए, लेकिन अगर किसी दूसरी जगह पे बुक्स ऑफ अकाउंट्स को मेंटेन करना है तो क्या शर्तें हैं? रेजोल्यू-, बोर्ड रेजोल्यूशन पास हो, रजिस्ट्रार को नोटिफाई किया हो सात दिन के अंदर अंदर, ठीक है। अच्छा, अब आगे चलते हैं। अगर कोई ब्रांच ऑफिस है, भाई ऐसा भी तो कुछ जैसे बैंक ऑफ पंजाब का फर्ज कीजिए जो रजिस्टर्ड ऑफिस है वो है लाहौर में और उसकी ब्रांचेस पूरे पाकिस्तान में है, या दूसरे शहरों, पंजाब के दूसरे शहरों में भी है। अब जो ब्रांच का डाटा है वो खुद मुझे सोच के बताइए, क्या ब्रांच का जो पेमेंट्स हैं, रिसीट्स हैं, एक्सपेंसेस हैं, एसेट्स हैं, लायबिलिटीज हैं, ब्रांच के होंगे कि नहीं होंगे? तो उनका रिकॉर्ड ब्रांच में मेंटेन होना चाहिए कि रजिस्टर्ड ऑफिस में? ब्रांच में होना चाहिए। कॉमन सेंस कहती है ब्रांच में होना चाहिए, लेकिन लॉ क्या कहता है? रजिस्टर्ड ऑफिस में। लेकिन लॉ ने कहता है ठहर जाए, पूरी बात सुनते जाएं। अगर एक कंपनी की ब्रांच है, ब्रांच ऑफिसेस हैं, तो वो अपनी बुक्स जो है, जो ब्रांच से रिलेटेड बुक्स है, वो ब्रांच में ही मेंटेन करे।
ब्रांच में ही मेंटेन करें, लेकिन शर्त क्या है कि उसकी समरी बना बना के रजिस्टर्ड ऑफिस में पहुंचाते जाएं ताकि रजिस्टर्ड ऑफिस में कंप्लीट रिकॉर्ड अवेलेबल हो ब्रांचेस का भी। ठीक है, provided summarised return are sent to registered office. Clear हुई ये बात? तो मुझे बताइए कंपनी की बुक्स ऑफ अकाउंट्स किस जगह पे मेंटेन होनी चाहिए? रजिस्टर्ड। क्या रजिस्टर्ड ऑफिस के अलावा किसी दूसरी जगह मेंटेन हो सकती हैं? हाँ हो सकती है, अगर बोर्ड रेजोल्यूशन पास करें रेजोल्यूशन के साथ और सात दिन के अंदर अंदर आपने रजिस्ट्रार को इंटीमेट करना है, नोटिफाई करना है। और अगर किसी कंपनी की ब्रांचेस हैं तब बुक्स ऑफ अकाउंट्स कहां मेंटेन करनी है? तब ब्रांच की बुक्स ब्रांच की बुक्स ब्रांच ऑफिस में ही मेंटेन की जाएगी, लेकिन समराइज्ड रिटर्न रजिस्टर्ड ऑफिस में, रजिस्ट्रार को नहीं, रजिस्टर्ड ऑफिस में सेंड करते रहेंगे। ये place of keeping books of accounts clear हो गया। आगे चलते हैं। Period of retention, books of accounts कितने सालों के लिए मेंटेन करनी है? दस साल, टेन फाइनेंशियल ईयर्स। ये कैलेंडर ईयर और फाइनेंशियल ईयर में क्या फर्क होता है? कैलेंडर ईयर हमेशा शुरू होता है एक जनवरी से और हमेशा खत्म होता है इकतीस दिसंबर को। फाइनेंशियल ईयर वो है जो कंपनी ने अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करने के लिए डिसाइड किया होता है। वो एक जनवरी से इकतीस दिसंबर भी हो सकता है, वो एक अप्रैल से इकतीस मार्च भी हो सकता है, वो एक जुलाई से तीस जून भी हो सकता है, वो एक अक्टूबर से तीस सितंबर भी हो सकता है। ठीक है, कैलेंडर ईयर फाइनेंशियल ईयर में फर्क। तो पीरियड ऑफ रिटेंशन कितना है? दस, टेन फाइनेंशियल ईयर्स। यानी अगर किसी कंपनी ने बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन किया फॉर द ईयर एंडेड इकतीस दिसंबर दो हजार बीस, तो इसका मतलब है इसे इसे इकतीस दिसंबर दो हजार बीस की बुक्स ऑफ अकाउंट्स कब तक मेंटेन करनी चाहिए? इकतीस दिसंबर दो हजार इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस दिसंबर दो हजार तीस तक मेंटेन करनी चाहिए, दस फाइनेंशियल ईयर तक। अच्छा, यहां पे मुझे याद आया, हमने कहीं पे ट्वेंटी इयर्स भी तो पढ़ा था, वो कौन सी प्रोविजन थी ट्वेंटी इयर्स वाली? फिजिकल रिकॉर्डमेंट किसका? बुक्स ऑफ अकाउंट्स का, मिनट्स ऑफ मीटिंग का, मिनट्स ऑफ मीटिंग का फिजिकल ट्वेंटी इयर्स तक और इलेक्ट्रॉनिक परमानेंटली। तो ये उससे फर्क है। आपने इस इसलिए रिकॉल करवाता हूं कि स्टूडेंट मिक्स कर देते हैं, बाद में याद नहीं रहता दस किधर पढ़ा था बीस किधर पढ़ा था।
यहां तक क्लियर? आगे चलता है। इंस्पेक्शन, बुक्स ऑफ अकाउंट्स का कोई इंस्पेक्शन कर सकता है? कौन? रजिस्ट्रार, वो तो रेगुलेटरी अथॉरिटी है, तो कर ही सकते हैं। डायरेक्टर्स कर सकते हैं?
Yes sir.
बिल्कुल कर सकते हैं। अच्छा, कौन से डायरेक्टर, एग्जीक्यूटिव के नॉन एग्जीक्यूटिव?
Non तो
सारे कर सकते, इंस्पेक्शन सारे कर सकते हैं। नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर भी इंस्पेक्शन कर सकता है, राइट ऑफ इंस्पेक्शन उसका भी, हालांकि वो मैनेजमेंट में इन्वॉल्व नहीं होता, लेकिन रिकॉर्ड को इंस्पेक्ट करना चाहे कर सकता है। जो पाकिस्तान से बाहर फर्ज कीजिए अगर कोई बुक्स वगैरह अवेलेबल है, क्या उसको भी इंस्पेक्ट कर सकता है डायरेक्ट? उसको भी इंस्पेक्ट कर सकता है। अच्छा मुझे बताइए, नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर आया और कंपनी के एक ऑफिसर से, जैसे सीएफओ से उसने कहा भाई मुझे बुक्स ऑफ अकाउंट्स दिखाओ, मुझे जरा कैश बुक दिखाओ कि पैसा किधर आया किधर गया। सीएफओ ने कहा सर मैं तो जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है उसके अंडर काम करता हूं, डे टू डे रूटीन में वही मेरे साथ डील करते हैं, आपको मैं बुक्स ऑफ अकाउंट्स नहीं दिखा सकता, अगर आपको चाहिए तो हमारे एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर से बात करें। क्या सीएफओ का रिस्पॉन्स ठीक है? गलत है। इसलिए कि डायरेक्टर कोई भी हो उसका राइट है बुक्स ऑफ अकाउंट को इंस्पेक्ट कर सकता है, और एम्प्लॉइज जो है कंपनी के, जो भी ऑफिसर हो, जो भी एम्प्लॉय हो, उसकी जिम्मेदारी है डायरेक्टर को असिस्ट करे इस इंस्पेक्शन में। ठीक है, चाहे वो रिकॉर्ड पाकिस्तान में मौजूद है चाहे पाकिस्तान से बाहर है, वो भी इंस्पेक्ट कर सकता है, उसका भी राइट। और ऑडिटर भी इंस्पेक्ट कर सकता है बुक्स ऑफ अकाउंट्स को। ऑडिटर कौन होता है भला? एक्सपर्ट, इंडिपेंडेंट पर्सन जो चेकिंग करता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ठीक है कि नहीं। याद है ये कहां पढ़ा था हमने? ऑडिटर्स रिपोर्ट। ये स्टैट्यूटरी रिपोर्ट में भी पढ़ा था।
Yes sir.
स्टैट्यूटरी रिपोर्ट में पढ़ा था, क्या पढ़ा था स्टैट्यूटरी रिपोर्ट में?
Number of shares हो सकते हैं।
कि उसने स्टैट्यूटरी रिपोर्ट की तीन चीजें वेरीफाई करनी है।
Total
कौन सी तीन चीजें?
total number share allotted.
Total number of share allotted, cash received against share allotted और
Payment of the company. Receipt and payment
receipt and payment. और एक और जगह पढ़ा था ऑडिटर, एक्सपर्ट में नहीं पढ़ा था, वो एक्सपर्ट्स रिपोर्ट थी प्रोस्पेक्टस में। Ordinary business of AGM, consideration of auditors report पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? Appointment of auditor and remuneration पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था?
Yes sir.
ये दो कहां पढ़े थे? ऑर्डिनरी बिजनेस ऑफ एजीएम में। तो बहाने से कंसेप्ट वो डिस्कस हुआ, तो बताइए एजीएम के ऑर्डिनरी बिजनेस में और कौन सी चीजें थी?
Special
अच्छा, आपने क्वेश्चन को गौर से नहीं सुना।
Ordinary
मैंने कहा एजीएम के ऑर्डिनरी बिजनेस में और कौन सा, मैं स्पेशल बिजनेस का तो नाम ही नहीं लिया। एजीएम के, और वो मुझे भी पता है एजीएम में स्पेशल बिजनेस में डिस्कस हो सकता है, मुझे पता है, लेकिन मैंने क्वेश्चन में वो पूछा ही नहीं है। ऑर्डिनरी बिजनेस छह चीजें सिखाई थी ना आपको, कौन कौन सी चीजें थी?
yes sir. Consideration of audited
कंसिडरेशन ऑफ डायरेक्ट और मजीद चीजें, consideration of director, consideration of directors report, sorry appointment and election of directors, consideration of directors report,
yes sir.
approval of dividend, approval of investment and dividend नहीं, सिर्फ approval of dividend, approval of investment in associated company वो स्पेशल बिजनेस था मेरे भाई। ऑर्डिनरी बिजनेस स्पेशल बिजनेस को मिक्स क्यों कर रहे हैं आप मेरे भाई? ऑर्डिनरी बिजनेस स्पेशल बिजनेस में फर्क है, याद है कि नहीं? कोई नहीं याद, कोई नहीं याद, कोई नहीं याद। पूछ के मैं आपको भी शर्मिंदा किया, खुद भी शर्मिंदा हुआ। चलो छोड़ो इसको। ऑडिट। अच्छा मुझे बताइए, क्या कोई मेंबर बुक्स ऑफ अकाउंट्स को इंस्पेक्ट कर सकता है?
No sir.
नहीं लिखा हुआ, खास तौर पे से कहते हैं नहीं कर सकता। मेंबर बुक्स ऑफ अकाउंट को इंस्पेक्ट उसे करने की जरूरत भी नहीं। बुझे क्यों?
Financial statements is
हाँ, क्योंकि उसके पास समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो पहुंच जाती है। जब उसके पास फाइनेंशियल स्टेटमेंट, फाइनेंशियल स्टेटमेंट कहां से बनती है? बुक्स ऑफ अकाउंट से तो बनती है। तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स में जो देखना है फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ऑलरेडी सारी समरी आ रही है। और वैसे भी उसने जब मेंबर ने ऑडिटर को अपॉइंट कर दिया कि जाओ भाई तुम देखो फाइनेंशियल स्टेटमेंट ठीक है कि नहीं है, ऑडिटर ने यही बताना होता है ना कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट है। ऑडिटर ने अपनी रिपोर्ट में क्या बताना होता है,
financial statement
ठीक है कि नहीं है। तो उसने बुक्स ऑफ अकाउंट के साथ फिर ही बताया होगा ना, ऐसे थोड़ी बता दिया होगा। तो जब मेंबर्स के बिहाफ पे ऑडिटर ने बुक्स ऑफ अकाउंट्स को चेक कर लिया और देख लिया फाइनेंशियल स्टेटमेंट उसके मुताबिक ठीक बनी है कि नहीं बनी, तो मेंबर्स को फाइनेंशियल स्टेटमेंट पहुंच भी गई, मेंबर को ऑडिटर की रिपोर्ट भी पहुंच गई। तो खुद बताया जरा, कॉमन सेंस में बताया, बुक्स ऑफ अकाउंट चेक करने की जरूरत है कोई? कोई जरूरत नहीं है। इसलिए लाने का भाई आप बुक्स ऑफ अकाउंट इंस्पेक्ट नहीं कर सकते। बुक्स ऑफ अकाउंट्स के बारे में ये सारे कंसेप्ट क्लियर हो गए, समझ आ गए? क्या बढ़ाया बुक्स ऑफ अकाउंट्स में? पहले बताइए बुक्स ऑफ अकाउंट्स और फाइनेंशियल स्टेटमेंट में फर्क क्या है? दोनों अकाउंटिंग साइकिल का हिस्सा है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं ट्रायल बैलेंस के बाद जो फाइनल अकाउंट्स जिसे आप अकाउंटिंग की लैंग्वेज में कहते हैं, ठीक है, फाइनेंशियल। और बुक्स ऑफ अकाउंट्स में क्या चीजें शामिल है? जनरल लेजर है। लेकिन ये कंसेप्ट आपको बताया है, लॉ में जब आपसे पूछेंगे ना बताओ बुक्स ऑफ अकाउंट्स में क्या शामिल है, लॉ में जब पूछेगा बताओ फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या शामिल है, तो आपने वन टू थ्री करके बताना होगा। ये नहीं कहना होगा अकाउंटिंग साइकिल की शुरू की चीजें, चलो खत्म क्वेश्चन, अकाउंटिंग साइकिल के एंड वाली चीजें खत्म क्वेश्चन, नहीं नहीं, ये नहीं, जीरो नंबर मिलेगा। तो जब लॉ के पेपर में हमसे पूछेगा बुक्स ऑफ अकाउंट्स में क्या क्या चीजें शामिल है, क्या बताएंगे? All sum received and payments का record along with description particulars matters.
Sales and purchases, assets and liabilities. और अगर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, कॉस्ट अकाउंटिंग रिकॉर्ड की डिटेल। कॉस्ट अकाउंटिंग रिकॉर्ड डिटेल से क्या मुराद है? देखना कि मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में मटेरियल कितना लगा, लेबर कितने लगी है, ओवरहेड्स कितने लगे हैं, ये चीज है। कहां पे मेंटेन करना है बुक्स ऑफ अकाउंट्स को? रजिस्टर्ड ऑफिस में। किसी और जगह मेंटेन कर सकते हैं? क्या कंडीशन है? दो, बोर्ड रेजोल्यूशन प्लस इंटीमेट करना रजिस्ट्रार। कितने दिन में?
सेवन
साल। एक मिनट, सेवन डेज इससे पहले कहीं और भी पड़ा है, किस जगह पड़ा है जरा मुझे बता दें, मैं एग्जाम में मिक्स ना कर दूं। कहीं पे सेवन डे पड़ा है, कहीं पे टेन डे। मीटिंग में कहीं पे आपने सेवन डेज पढ़ा है? मीटिंग में जितने भी कंसेप्ट पढ़े मीटिंग वाले चैप्टर में कहीं सेवन डेज था?
यस सर, वो मिनट्स वाले में था।
कहां था? मिनट्स वाले में था। शाबाश, नोट करें, मिनट्स वाले में था कि सात मीटिंग के सात दिन के बाद वो कॉपी रिक्वायर कर सकता है और रिक्वायर करने, रिक्वेस्ट करने के भी सात दिन के अंदर अंदर उसे कॉपी मिलेगी।
कॉपी
शाबाश, एक जगह पे और सात दिन था। Video link, listed company, city, ten percent से ज्यादा शेयर होल्डर्स,
सेवन याद आ गया, बिफोर सेवन डे को नोटिस।
नहीं याद आया? अगर शेयर किसी एक शहर में टेन परसेंट से ज्यादा शेयर होल्डर रहते हैं और वो कंपनी से रिक्वेस्ट करते हैं वीडियो लिंक फैसिलिटी प्रोवाइड की जाए, तो कंपनी की जिम्मेदारी है, प्रोवाइड करेगी। शर्त क्या है? मीटिंग से सात दिन पहले। ठीक है, तो सात दिन वाली बात समझ आ गई आपको? तो ये भी सात दिन में, ठीक है।
यस,
आगे चलते हैं। ब्रांच, अगर किसी कुछ कंपनीज ऐसी भी तो होती है जिनके ब्रांचेस हैं, अगर ब्रांचेस हैं तो फिर कैसे बुक्स ऑफ अकाउंट्स को मेंटेन किया जाएगा? ब्रांच ऑफिस का रिकॉर्ड ब्रांच ऑफिस में, समराइज रिटर्न भेज दें रजिस्टर्ड ऑफिस में, खत्म कहानी। रिटेंशन कितने साल तक होगी?
टेन ईयर्स
टेन ईयर तक। मिनट्स के साथ कंपेयर कर दें। इसके बाद इंस्पेक्शन कौन कौन कर सकता है? रजिस्ट्रार भी कर सकता है, डायरेक्टर्स भी कर सकते हैं, और डायरेक्टर कोई भी कर सकता है कि सिर्फ जो मैनेजमेंट में इन्वॉल्व है कोई भी कर सकता है।
कोई
सिर्फ पाकिस्तान में जो रिकॉर्ड मौजूद है वो के फॉरेन भी, सिर्फ रजिस्टर्ड ऑफिस में जो रिकॉर्ड मौजूद है कि ब्रांच ऑफिस का भी।
दोनों
अच्छा, बुक्स ऑफ अकाउंट्स क्लियर। अब हम क्या पढ़ने जा रहे हैं भला?
Financial state
फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। और भाई मुझे बताएंगे सबसे पहले what is included in financial statements? Financial statements में क्या क्या इंक्लूडेड है?
बैलेंस शीट
अच्छा, मैं और बाकी चीजें बर्दाश्त कर लूंगा, लेकिन जिसने बुक्स ऑफ अकाउंट्स और फाइनेंशियल स्टेटमेंट को मिक्स किया ना, या ये पूछा बाद में कि सर ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स और फाइनेंशियल में क्या फर्क है, उसको नहीं मैंने छोड़ना।
फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में क्या इंक्लूडेड है?
Balance
balance sheet. Trial balance के बाद ये लिखेगा ला के पेपर में बैलेंस शीट, वो कहेगा फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या शामिल है ट्रायल बैलेंस के बाद जो बनती है। शाबाश, इससे बेहतर है यही कह दीजिएगा, वही जो बुक में लिखी हुई है। What is included? Balance sheet, ठीक है, जिसे आप एडवांस लैंग्वेज में स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन भी कहते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जिसे हम इनकम स्टेटमेंट भी कहते हैं। कैश फ्लो स्टेटमेंट जो आपने नहीं पढ़ी होगी probably, statement of change in equity ये भी नहीं पढ़ी होगी। Notes to the accounts description नीचे आती है ना, ये भी नहीं पढ़े होंगे। कंपैरेटिव इंफॉर्मेशन पिछले साल की कंपैरिजन करने के लिए कि पिछले साल क्या है, इस साल कितनी सेल है, पिछले साल कितनी थी, इस साल कितनी परचेज, पिछले साल कितनी परचेज थे। कंपैरिजन होता है ना कि पिछले साल की निस्बत इस साल परफॉर्मेंस बेहतर हुई है कि डाउन हुई है। भाई व्हाट इज इंक्लूडेड समझ आ गया, आगे चलते हैं। अच्छा, एक पहले इंटरेस्टिंग कंसेप्ट, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बन गई, डायरेक्टर्स कौन बनाएगा? डायरेक्टर्स
डायरेक्टर्स,
भेजनी किसको है,
मेंबर्स, शेयर होल्डर्स।
कब?
तीन महीने के अंदर, तीन महीने बाद।
एजीएम से 21 दिन पहले। एजीएम से
इक्कीस दिन।
जो notice of the financial statement होता है ना, इस नोटिस के साथ फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी भेजी जाती है उनको। वो पढ़ा नहीं नोटिस में से कौन कौन सी चीजें लगेगी, पढ़ा नहीं था? नहीं पढ़ा था। बताइए एजीएम के नोट, इसको छोड़े, नोटिस ऑफ एजीएम के साथ क्या क्या चीजें लगती हैं? अगर सिर्फ ऑर्डिनरी बिजनेस, कोई स्पेशल बिजनेस नहीं है एजीएम में, सिर्फ ऑर्डिनरी बिजनेस ही ऑर्डिनरी बिजनेस है। बताइए नोटिस ऑफ एजीएम के अंदर या उसके साथ क्या क्या चीजें लगेंगी, मेंशन क्या क्या होगा? वो जो आखिरी में चीज थी वो शुरू में बता दी, फाइनेंशियल स्टेटमेंट। चलो वो तो मैं कलप रहा हूं ना, इसलिए ज़हन में आ गया। और क्या एजीएम के नोटिस में और क्या लिखा होता है? टाइम, प्लेस, ये नहीं लिखा होता क्या? फिर इसके बाद resolution to be passed, agenda, क्या क्या डिस्कस करना है, बिजनेस सारे, नेचर ऑफ बिजनेस, और प्रॉक्सी के बारे में कोई चीज बात लिखी होती है? कुछ नहीं पता कि मेंबर का राइट है प्रॉक्सी को अपॉइंट कर सकता है। फिर एक प्रॉक्सी के भी राइट्स लिखे होते हैं कि नहीं लिखे होते? प्रॉक्सी फॉर्म भी अटैच होता है कि नहीं होता?
तो उसमें फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी भिजवाई। अच्छा, नोटिस में भी भिजवाई जाती है, एजीएम में भी प्रेजेंट की जाती हैं। एजीएम भाई, एजीएम में प्रेजेंट की जाएंगी सबको, तो फिर ही वो कंसीडरेशन करेगा ना। याद नहीं एजीएम के ऑर्डिनरी बिजनेस में था कंसीडरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो अगर एजीएम में फाइनेंशियल स्टेटमेंट की कंसीडरेशन मींस डिस्कशन वगैरह होगी कि नहीं होगी, उसके लिए मेंबर्स घर से फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेके आएंगे कि कंपनी एजीएम में प्रेजेंट करेगी? प्रेजेंट करेगी, चाहे नोटिस के साथ लगा के भेजा था लेकिन एजीएम में प्रेजेंट करेगी। अच्छा, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स गई, मुझे याद आया स्टैट्यूटरी रिपोर्ट, वो भी तो जाते थे। स्टैट्यूटरी रिपोर्ट में, स्टैट्यूटरी मीटिंग में क्या डिस्कस होता था? स्टैट्यूटरी रिपोर्ट, क्या statutory report notice of the जो स्टैट्यूटरी मीटिंग का नोटिस होता था उसके साथ भेजी जाती थी कि डायरेक्ट मीटिंग में? दोनों, दोनों नोटिस में भी भेजी जाती थी, डायरेक्ट मीटिंग में भी होती थी। उसी तरह फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी यही है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को कौन अप्रूव करेगा? Board of director. इनको साइन कौन करेगा या ऑथेंटिकेट कौन करेगा? फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऊपर कोई, अच्छा एक है अप्रूव को, यानी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई, दस डायरेक्टर्स बैठे हैं, उन्होंने कहा हाँ भाई ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनी है, अच्छा जी ठीक है, शेयर होल्डर को भेज दो, फैसला हो गया। अब क्या सारे के सारे डायरेक्टर साइन करेंगे ये साबित करने के लिए कि ऑथेंटिकेटेड है? ऑथेंटिकेटेड चीज वही होगी ना जिसके ऊपर किसी के साइन होंगे। तो साइन फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो बनी है पचास सफों वाली, उसके ऊपर साइन करके शेयर होल्डर को भेजेंगे कि साइन के बगैर ही भेज देंगे? शेयर होल्डर को क्या पता कि जेन्युइन है, ऑथेंटिक है कि नहीं है। साइन के बगैर चीज ऑथेंटिक होती है कि साइन के साथ ऑथेंटिक होती है? अप्रूवल किसने की?
Board
ऑथेंटिकेट यानी साइन कौन करेगा? सुन लें, chief executive, at least one director, chief executive भी साइन करेगा, एट लीस्ट वन डायरेक्टर भी साइन करेगा, और अगर लिस्टेड कंपनी है तो सीएफओ भी साइन करेगा। साइन किस किस ने करने हैं?
chief executive and one director.
अप्रूवल का कंसेप्ट फर्क है, ऑथेंटिकेशन या साइनिंग का कंसेप्ट फर्क है। ऑथेंटिकेशन और साइनिंग का मतलब एक ही है। अप्रूवल का मतलब अप्रूव कौन करता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, और ऑथेंटिकेशन साइनिंग कौन करेगा?
Chief executive and one director.
At least one director, उसके साथ चीफ एग्जीक्यूटिव के साथ, और अगर लिस्टेड कंपनी सीएफओ। कुछ याद आया? कुछ याद आया भाई?
Yeah.
चीफ एग्जीक्यूटिव करेगा साइन, साथ वन डायरेक्टर करेगा,
अगर लिस्टेड है तो इसमें
और अगर लिस्टेड कंपनी है तो सीएफओ करेगा। लग रहा है ये हमने कंसेप्ट, या तो ये कंसेप्ट पहले कहीं पढ़ा है या पहले कहीं और कंसेप्ट पढ़ा था, उसमें भी यही साइनिंग या अप्रूवल अथॉरिटी थी।
yes sir first
प्रोस्पेक्टस में। प्रोस्पेक्टस में तो पढ़ा था, उसमें तो साइन करता है हर डायरेक्टर या प्रपोज डायरेक्टर। खुदा का होप करे, प्रोस्पेक्टस में भी साइन होता है लेकिन वो डायरेक्टर करते हैं ना।
और अप्रूव भी कमीशन और
हाँ, और अप्रूव भी वो कमीशन करता है, ऐसे ना करें यार। प्रोस्पेक्टस लिखे, प्रोस्पेक्टस की अप्रूवल और साइनिंग अथॉरिटी और है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की अप्रूवल साइनिंग अथॉरिटी और है। ये जाते हुए मैंने चेक करना है आपने लिखा कि नहीं लिखा, वो तो डिफरेंट है भाई। मैं तो कह रहा हूं वो बताए जो सिमिलर थी, जिसमें चीफ एग्जीक्यूटिव भी था, जिसमें डायरेक्टर भी था, जिसमें लिस्टेड कंपनी है तो सीएफओ भी था। ये हाल है आपका। मुझे लग रहा है कि वो स्टैट्यूटरी रिपोर्ट के ऑथेंटिकेशन थी कि स्टैट्यूटरी रिपोर्ट को कौन ऑथेंटिकेट कर, चेक करें मेरा अंदाजा सही है कि दुरु-, दुरुस्त है, सही है कि दुरुस्त है, गलत तो नहीं ना हो सकता मेरा अंदाजा, क्या हो सकता है? हो सकता है अंदाजा गलत है, मैं हाँ इतना, इतना बड़ा साइंसदान नहीं हूं मैं, हो सकता है भाई बस कर दे यार, इतना, इतना नहीं, इतना नहीं है, तरक्की करने के लिए इतना जरूरी नहीं है काम, थोड़ा बहुत चलता है। तो भाई स्टैट्यूटरी, तो ये अब लिख ले कि ये ऑथेंटिकेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट और ऑथेंटिकेशन ऑफ स्टैट्यूटरी रिपोर्ट, इसकी अथॉरिटी सेम है, लेकिन यहां पे उसने एक कंसेप्ट को मजीद एक्सप्लेन किया जो उधर नहीं किया था स्टैट्यूटरी रिपोर्ट में, कि अगर चीफ एग्जीक्यूटिव पाकिस्तान में नहीं है तो फिर उसकी जगह कोई दूसरा डायरेक्टर साइन कर देगा, यानी उस सूरत में एटलीस्ट टू डायरेक्टर हो जाएंगे। एटलीस्ट चीफ एग्जीक्यूटिव पाकिस्तान में नहीं है तो क्या करना है, ये उसने पहले नहीं बताया था हमें स्टैट्यूटरी रिपोर्ट वाले में, यहां पे बता रहा है। अच्छा, सिंगल मेंबर कंपनी है तो कितना डायरेक्टर साइन करेंगे?
एक
वही होता है। साइनिंग क्लियर हो गया। अच्छा, अप्रूवल में और साइनिंग में फर्क है, और साइनिंग में साइनिंग ऑफ स्टैट्यूटरी रिपोर्ट वो अलग कंसेप्ट है, उसमें chief executive not in Pakistan वाला कंसेप्ट नहीं है। साइनिंग ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट अलग है, ऑथेंटिकेशन या साइनिंग ऑफ फाइनेंशियल, और ऑथेंटिकेशन ऑफ प्रॉस्पेक्टस या साइनिंग ऑफ प्रॉस्पेक्टस अलग कंसेप्ट है। क्लियर हुई ये बात? चलें बातें। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का पीरियड क्या होगा? अब आपसे पूछा जाए, हाँ भाई अकाउंटिंग में वैसे कभी मुझे बताएंगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट का बुक्स अकाउंट का जिक्र करें, आपने अकाउंटिंग पढ़ी हुई है, इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग, उसमें टी अकाउंट कभी बनाया? इनकम स्टेटमेंट बैलेंस शीट बनाई है कभी? इनकम स्टेटमेंट कितने अरसे के लिए बनती है? एक साल के लिए, नॉर्मली एक साल के लिए। लेकिन अगर कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई है, ईयर एंड है इकतीस दिसंबर, कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई है एक अप्रैल को फाइनेंशियल ईयर में बनाएगी, यानी एक अप्रैल से लेके कब तक?
अगर तो
एक मिनट है, कंपनी का फाइनेंशियल ईयर है, चले फर्ज कीजिए पीटीसीएल है, पीटीसीएल कंपनी है ना, उसका फाइनेंशियल ईयर है तीस जून ईयर एंड है, एक जुलाई से लेके तीस जून। अब नॉर्मली तो हर साल वो एक जुलाई से तीस जून तक की फाइनेंशियल में बनाएगी, लेकिन जरा सोचें जब वो इनकॉर्पोरेट हुई होगी तो क्या लाजमी है एक जुलाई को इनकॉर्पोरेट हुई हो कंपनी? कि हो सकता है पंद्रह दिसंबर को ही हो वो, पंद्रह दिसंबर को हो सकता है। तो अगर वो पंद्रह दिसंबर को इनकॉर्पोरेट हुई है तो पहले साल की जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाएगी, जरा बताइए अगर वो पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ पचासी को इनकॉर्पोरेट हुई है तो पहले साल की फाइनेंशियल स्टेटमेंट पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ पचासी से लेके तीस जून उन्नीस सौ छियासी तक बनाएगी कि पंद्रह अगस्त से लेके अगली चौदह अगस्त, पंद्रह दिसंबर से लेके अगली चौदह दिसंबर तक, बताइए। हाँ, यानी इसका मतलब पहले साल में उसका जो फाइनेंशियल ईयर है उसमें महीने कम होंगे, पहले साल के फाइनेंशियल ईयर में महीने कम होंगे और सबसीक्वेंट में फाइनेंशियल ईयर महीने बारह होंगे। भाई ये बात समझ आई? तो जो फर्स्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट होगी वो कब से कब तक बनेगी? From date of incorporation till close of financial year तक। और जो सबसीक्वेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं वो कब से बनेगी? पिछली क्लोजिंग से लेके अगली फाइनेंशियल क्लोजिंग तक, यानी एक साल। तो इससे हमें एक अहम कंसेप्ट पता चला। अब मैं टेक्निकल बात बताने जा रहा हूं, लाजमी नहीं फाइनेंशियल ईयर बारह महीनों का ही हो, फाइनेंशियल ईयर बारह महीनों से कम का भी हो सकता है। इनकॉर्पोरेशन की एग्जांपल में लेके, ठीक है भाई, फाइनेंशियल ईयर बारह महीनों से कम का हो सकता है। क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट बारह महीनों से कम पीरियड के लिए प्रिपेयर हो सकती हैं? हो सकते हैं, इनकॉर्पोरेशन की एग्जांपल। अगला क्वेश्चन, फाइनेंशियल ईयर बारह महीनों से कम का हो सकता है, क्या बारह महीनों से ज्यादा का भी हो सकता है? हाँ? नहीं हो सकता। हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता? सोच, आपको पता है फाइनेंशियल ईयर चेंज भी हो जाता है। अगर फर्ज कीजिए चलते चलते पीटीसीएल ने कहा नहीं सर हमारा ईयर एंड जो है वो फाइनेंशियल ईयर जो है वो है एक जुलाई से तीस जून, हम चाहते हैं इसको एक जनवरी से इकतीस दिसंबर कर दिया करें, क्या कर नहीं सकते? जब मेमोरेंडम में अल्टरेशन पॉसिबल है, आर्टिकल्स में अल्टरेशन पॉसिबल है, तो फाइनेंशियल ईयर क्यों नहीं चेंज हो सकता? ये भी हो सकता है, लेकिन इसके लिए रजिस्ट्रार की अप्रूवल लेनी पड़ेगी। अगर आपका फाइनेंशियल, अच्छा आप यहाँ पे ध्यान में रखिएगा, अगर फर्ज कीजिए आज पीटीसीएल डिसाइड करती है तो भाई हमारा ईयर एंड जो है ना ये 30 जून 2020 है असूली तौर पे, अब अगला ईयर एंड होना चाहिए 30 जून 2021। वो कहते हैं नहीं हम 31 दिसंबर पे कन्वर्ट करने जा रहे हैं। तो लॉ कहता है आपने 30 जून 2020 तक की फाइनेंशियल बना ली, अगली फाइनेंशियल स्टेटमेंट बताइए दिसंबर एंड की बनेगी, ऐसे ही है, वो 6 महीनों की बनेगी कि 18 महीनों की? 18 महीनों की। सब्सिक्वेंटली आपने अगर फाइनेंशियल ईयर चेंज करना है तो आपकी financial statements more than 12 months की बनेगी, लेकिन उसके लिए रजिस्ट्रार की अप्रूवल की जरूरत है। फिर से सुन लीजिए कंसेप्ट कि period covered by financial statement क्या होगा, दूसरे लफ्जों में फाइनेंशियल ईयर क्या होगा। फाइनेंशियल ईयर इसी को कहते हैं ना जिस पीरियड के लिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनेगी। फर्स्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट के केस में होगा financial year date of incorporation से लेके क्लोज ऑफ फाइनेंशियल ईयर तक। सब्सिक्वेंट में क्या होगा, प्रीवियस क्लोज से लेके अगले क्लोज तक, और ये नॉर्मली 12 महीने होगा। क्या 12 महीनों से कम या ज्यादा हो सकता है? कम तो नहीं हो सकता, 12 महीनों से ज्यादा हो सकता है, रजिस्ट्रार की अप्रूवल की जरूरत पड़ेगी। और 12 महीनों से ज्यादा कब होगा भला? जब कंपनी फाइनेंशियल ईयर चेंज करती है अपना। भाई कुछ बात समझ आए? इसके बाद छोटी मोटी बातें, क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को एजीएम में प्रेजेंट कर, कहां प्रेजेंट करना है? एजीएम में। एजीएम में करते हैं। कब प्रेजेंट करना है? अच्छा, यहां पे एक तरीका था बहुत ही आसान, कंसेप्ट इधर एक लफ्ज बोलूंगा कंसेप्ट खत्म हो जाएगा। ये कंसेप्ट क्या सिखाने जा रहा हूं, when to present financial statements to shareholder. Concept क्या है
When to present financial statement to shareholder.
इसका? वन वर्ड आंसर पता क्या है? इन एजीएम। लेकिन लॉ ने कहा नहीं ऐसे नहीं, मेरी आदत नहीं है कि मैं ऐसे एक लफ्ज में बोलता, मैं तो पूरी बात करूंगा। तो लॉ ने हमसे पूछा बताइए when to present financial statements, हमने लॉ से पूछा, उसने कहा डिपेंड करता है फर्स्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट है कि सब्सिक्वेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट है। हमने कहा अगर फर्स्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं, उसने कहा first financial statement shall be presented to shareholder within, ये नहीं कहा इन एजीएम, क्या कहा? Within 16 months from date of incorporation. तो हमने कहा ये यही तो एजीएम में भी पढ़ा था, फर्स्ट एजीएम 16 मंथ्स ऑफ इनकॉर्पोरेशन हो गई। याद है?
Yes.
याद है फर्स्ट एजीएम कब होगी?
16 months.
है यही यही लगा इसको, लगा इसको 180 दिन वाले लगा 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 इसको, लगा 180 दिन कहाँ से आ गए? 120 दिन दूसरी लगा इसको। भाई अल्लाह के बंदे, फर्स्ट एजीएम है within 16 months of incorporation.
सोलह
आप जो टाइम पीरियड बताने की कोशिश कर रहे हो वो स्टैट्यूटरी मीटिंग का है।
One eighty days.
9 months from date of incorporation or 120 days for commencement of business, whichever is earlier. First financial statement. Subsequent financial statement कब प्रेजेंट की जाएंगी? असूली तौर पर इसका जवाब होना चाहिए था इन सबसीक्वेंट एजीएम। लाने का नहीं नहीं ऐसे नहीं बताऊंगा मैं, मैं कैसे बताऊंगा? सबसीक्वेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रेजेंट की जाएंगी within 120 days from close of financial year and once in each calendar year. फिर हमने कहा अच्छा ये वैसे तो प्रोविजन वैसी ही है जैसी पड़ी थी, लेकिन हमने एक फर्क है। लॉ वाले बनाने ने पूछा वो क्या? हमने कहा उधर हमने एक चीज पढ़ी थी एक्सटेंशन वाली, कि अगर पब्लिक कंपनी है भैया, प्राइवेट कंपनी है तो एक्सटेंशन कौन देता है एजीएम में? पब्लिक में रजिस्ट्रार देगा, प्राइवेट में कौन देगा? प्राइवेट में वही देगा, और लिस्टेड में कौन देगा? वो भी वो वही देगा। तो कमीशन क्या करेगा? खुदा का खौफ कर भाई। वो चैप्टर 11 में पढ़ा था, पावर्स में रजिस्ट्रार। अनलिस्टेड प्राइवेट पब्लिक का चक्कर नहीं था। अनलिस्टेड कंपनी है तो तीस up to up to 30 days तक एक्सटेंशन मीटिंग में रजिस्ट्रार देता है। लिस्टेड कंपनी है तो अप टू 30 डेज एक्सटेंशन मीटिंग में कमीशन देता है। कोई नहीं याद करके आते आप। वही बात यहां पे कर रहा है। देखिए वही बात है कि कब प्रेजेंट की जाएंगी एजीएम में, लेकिन उसने डायरेक्ट नहीं बताया। उसने कहा इसका आंसर है फर्स्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट और subsequent financial. First financial statement कब प्रेजेंट की जाएगी बताए? फर्स्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कब प्रेजेंट की जाएगी मेंबर्स को? हाँ, within 16 months from date of incorporation. आगे एक्सटेंशन कौन देगा? फिर एक और लगा, एक और लगा इसको, एक और लगा, कमिश्नर रजिस्ट्रार बोल रहा है। भाई क्या दोनों दोनों की लड़ाई हो जाएगी? एक कहेगा मैंने एक्सटेंशन देनी, दूसरे कहेगा मैंने एक्सटेंशन देनी है। स्पेसिफाई किस केस में देगा?
कमीशन स्पेसिफाई करेगा। <laughs> यार क्या चीज है भाई, लॉ में एक एक लफ्ज जो है वो अहम होता है हमारा। अनलिस्टेड के केस में रजिस्ट्रार, लिस्टेड के केस में कमीशन। मीटिंग में एक्सटेंशन वही देते हैं, लिखा हुआ है, लिखा हुआ है चैप्टर 11 में भी लिखा हुआ है और मीटिंग वाले में भी लिखा हुआ है। सब्सिक्वेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट कब प्रेजेंट की जाएंगी? हाँ?
एक सौ बीस दिन फाइनेंशियल ईयर क्लोज के बाद।
एक सौ बीस दिन, हाँ, within 120 days from the close of financial year. बस हो गया पूरा, फेल कर देगा।
And one
Advance in calendar year, each calendar year, बस अभी भी पूरे नंबर नहीं देगा। एक्सटेंशन पूरी बात करेंगे। कौन देगा? रजिस्ट्रार। कहीं रजिस्ट्रार नहीं देगा, कौन देगा?
अनलिस्टेड के केस में।
हाँ, अनलिस्टेड के केस में रजिस्ट्रार और लिस्टेड के केस में कमीशन। शाबाश भाई, ये बात पूरी समझ आई, ऑथेंटिकेशन वाली बात भी समझ आ गई, कोई इशू तो नहीं है। चलिए आज का लेक्चर हम यहाँ पे स्टॉप करते हैं। इसको अच्छे तरीके, क्योंकि छोटे छोटे कंसेप्ट है असल में, ये इसमें मसला क्या है, मुश्किल नहीं है कंसेप्ट कोई भी, लेकिन छोटे छोटे बहुत से कंसेप्ट है। बुक्स ऑफ अकाउंट्स में क्या फर्क है, फाइनेंशियल में क्या फर्क है, बुक्स ऑफ अकाउंट में क्या शामिल है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या शामिल है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट का पीरियड क्या है, ऑथेंटिकेशन क्या है, और वहां पे प्लेस, छोटे छोटे आप नोट कीजिए, छोटे छोटे कंसेप्ट है ज्यादा, इसलिए मैं चाह रहा हूं आप इनको कवर करें तसल्ली के साथ, ठीक है। तो इंशाल्लाह इसके अलावा बाकी जो नेक्स्ट है, अभी हमारा लर्निंग ऑब्जेक्टिव 2 कंप्लीट नहीं हुआ, ठीक है, लेकिन अगर मैं इससे ज्यादा करवाऊंगा तो रिस्क है कि वो कम्प्लेक्स हो जाएगा आपके लिए, चीजें मिक्स होना शुरू हो जाएंगी। तो बाकी इंशाल्लाह फिर हम लर्निंग ऑब्जेक्टिव रिमेनिंग पोर्शन जो है 2 का वो नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। आज का लेक्चर यहाँ पे खत्म करते हैं। अल्लाह हाफिज।